अगर आपको वीडियोस पसंद आते हैं तो Pratapgarh HUB चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
Bhadari की तरफ जाने के लिए जब आप Pratapgarh से निकलते हैं तब मोहनगंज बाजार से गुजरते हुए आपको जगह-जगह ऐसे लोग दिखाई पड़ते हैं जो अपनी रोज़मर्रा के कामों में पूरी तरह से व्यस्त हैं। ये सब देखकर अनायास ही बचपन की यादें ताज़ा हो जाती हैं। जिसे हम गुजरा हुआ समझ रहे थे वो अभी भी मौजूद है, बस हम उससे दूर हो गए से जान पड़ते हैं। जेठवारा बाजार से लाल गोपालगंज सड़क पर आगे बढ़ते हुए वीरान सड़क का एक लंबा सिलसिला शुरू होता है। जगह-जगह सड़क के किनारे मंदिरों में हवा की सरसराहट और खाली सड़क पर दौड़ती मोटरसाइकिल की आवाज़ सुनते हुए जेठवारा से 11 किलोमीटर दूर आप खुद को बाघराय बाजार में पाते हैं। बाघराय से कुछ आगे बाबा बरमदेव का स्थान है। दूर दूर तक फैले हरे भरे घास के मैदान और उनमें चरते हुए जानवर एक बार को यहाँ रुकने पर विवश कर देते हैं। सोनी चौड़ी सड़कों पर पुआल से लदा रेंगता हुआ तांगा, सवारियों से भरी सरपट दौड़ती टेम्पो, जगह जगह विशाल विद्यालय और फिर बाघराय से 10 किलोमीटर दूर बिहार का बाजार। वही रोजमर्रा की भाग दौड़ में व्यस्त जीवन, प्राइमरी में हुड़दंग मचाते बच्चे। कुछ बदलाव तो दिखता है, लेकिन ज़्यादातर चीज़ें वैसी ही हैं जैसी हमारे बचपन में थी। बस चेहरे बदल गए थे, सड़कें बदल गई थी, लेकिन कहीं-कहीं सड़कों को बदलने की ज़रूरत भी थी। ये है बिहार से Kunda जाने वाली रोड, सड़क के किनारे गुजरता हुआ बचपन, पानी से भरी नहर का अनुपम दृश्य, फर्राटे से दौड़ती हुई मोटरसाइकिलें, सड़क के किनारे जमा पानी में उगे हुए हरे शैवाल, उनके बीच मुस्कुराते हुए फूल, दूर दूर तक फैले हरे भरे विशाल खेत, इस बात का संकेत करते हुए कि Bhadari अब पास ही है।
मात्र पाँच किलोमीटर बाद ही जब आम के घने बागीचों का दिखना प्रारंभ हो जाए तो मान लीजिए कि आप भदरी में हैं। Pratapgarh की एक ऐसी रियासत जिसे राजा बजरंग बहादुर सिंह के भतीजे राजा उदय प्रताप सिंह के पुत्र रघुराज प्रताप सिंह उर्फ raja bhaiya की जननी के रूप में जाना जाता है। भदरी का किला जिसका जिक्र इतिहास के पन्नों पर आज भी मिलता है, जिनमें कई प्रमुख नाम शामिल हैं। अमरनाथ सिंह, जगत बहादुर सिंह, राय सरबजीत सिंह, राय कृष्ण प्रताप सिंह, राजा राय बजरंग बहादुर सिंह, राजा उदय प्रताप सिंह और उनके पुत्र रघुराज प्रताप सिंह उर्फ raja bhaiya. Pratapgarh की मिट्टी में जन्मे राजा उदय प्रताप सिंह ने आयरन लेडी कही जाने वाली प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी से विद्रोह कर भदरी को स्वतंत्र राज्य घोषित कर दिया था, जिसके कारण इंदिरा गांधी को Kunda में सैन्य बल भेजना पड़ा। वर्तमान में राजा उदय प्रताप सिंह अपने जीवन को बेहद सादगी से जीते हैं, बिना किसी दिखावे के। वे पूरी तरह से प्रकृति के बीच महल से दूर एक छोटी सी कुटिया में रहते हैं, सिर्फ प्राकृतिक चीज़ों का सेवन करते हुए, पूरी शुद्धता व गुणवत्ता के साथ। चाहे वो गाय से निकाला जाने वाला दूध हो या भंडारे के लिए रोटी बनाने की मशीन या फिर सोलर तकनीक से भदरी के लोगों तक पानी पहुंचाना। जापान से कृषि में स्नातक की उपाधि लेने का ही परिणाम है कि आज भी भदरी में प्राकृतिक छटा विद्यमान है। तकनीक और परंपरा का ऐसा संतुलन अद्भुत। भदरी किले से लगभग 700 मीटर दूर भदरी का रेलवे स्टेशन है। यह स्टेशन कुंडा हरनामगंज तथा लाल गोपालगंज के बीच स्थित उत्तरी रेलवे जोन में आता है। क्योंकि यह एक छोटा सा स्टेशन है, इसलिए कोई भी एक्सप्रेस ट्रेन यहाँ पे नहीं रुकती। मात्र इक्का दुक्का पैसेंजर गाड़ियाँ ही यहाँ पे ठहरती हैं, जिनमें कानपुर इलाहाबाद, बरेली प्रयाग, इलाहाबाद पैसेंजर और इलाहाबाद कानपुर पैसेंजर प्रमुख हैं।
भदरी Pratapgarh की वह रियासत जिसका इतिहास Pratapgarh की विरासत है, लेकिन इसकी कहानी न तो कभी सुनी गई और न ही कही गई। भदरी जहां से Raja Bhaiya का उदय हुआ, लेकिन ये कहानी फिर कभी।